दोस्तों, आचार्य चाणक्य की नीतियाँ संसार की सर्वश्रेष्ठ नीतियों में से एक मान जाती हैं। आचार्य चाणक्य एक श्रेष्ठ अर्थशास्त्री होने के साथ साथ एक महान राजनीतिज्ञ एवं कूटनीतिज्ञ थे। उनके द्वारा बताई गई चाणक्य नीति को सीखने से आप जीवन की किसी भी समस्या को आसानी से सुलझा सकते हैं। साथ ही साथ चाणक्य नीति का ज्ञान आपके लक्ष्य को पूरा करने में सहायक सिद्ध हो सकता है। दोस्तों, यदि आप किसी से प्यार करते हैं लेकिन वह आपसे प्यार नहीं करता, वह आपसे बात नहीं करना चाहता, आप उसे प्यार करते हैं, आप उसे पाना चाहते हैं, चाहे वह पुरुष हो या महिला हो, आप अपने प्यार को पाना चाहते हैं तो आप इस उपाय को कर दीजिए जिससे आप अपने प्यार को पा सकते हैं। चाहे वह पुरुष हो या महिला हो, वह प्यार खुद आपके पास आएगा, आपसे बातें करना चाहेगा। तो दोस्तों, आइए जानते हैं इस उपाय के बारे में। दोस्तों, आपको ये उपाय गुरुवार, शुक्रवार और शनिवार, इन तीनों बारों पर आपको ये उपाय करना है। आप सात चावल के दाने ले लें और इन दानों को आप मिट्टी में डालते हुए सिंदूर से भर लें। जब वो पूरी तरह सिंदूर से कवर हो जाए, पूरी तरह उसमें मिल जाए, तो उन्हें पानी में डाल दें और फिर उस पानी से अपने पूरे घर में छिड़काव कर लें और आप जहाँ पर सोएंगे उस जगह पर थोड़ा ज़्यादा छिड़क लें और फिर उस गीली जगह पर आप सो जाइए। उसी गीली जगह पर आपको सो जाना है। फिर आप देखेंगे कि किस तरह से आपका प्यार खुद आपके पास आएगा, आपसे बातें करना चाहेगा। दोस्तों, बस आपको इतना ही करना है। दोस्तों, याद रखिए, आपको गुरुवार, शुक्रवार और शनिवार, इन तीनों बारों पर आपको ये उपाय करना है। तो दोस्तों, अपने प्यार को पाने के लिए आप इस उपाय को एक बार अवश्य करें जिससे आप अपने प्यार को पा सकते हैं। वह प्यार खुद आपके पास आएगा, आपसे बातें करना चाहेगा। तो दोस्तों, अपने प्यार को पाने के लिए आप इस उपाय को एक बार अवश्य करें जिससे आप अपने प्यार को पा सकते हैं। दोस्तों, याद रखिए, आपको इस उपाय को किसी गलत नीयत से नहीं करना है, जिससे आप सच्चा प्यार करते हैं, अपने प्यार को पाने के लिए करना है, जिससे आप अपने रूठे प्यार को पा सकते हैं। तो दोस्तों, इस उपाय को एक बार अवश्य करें जिससे आप अपने प्यार को पा सकते हैं। तो दोस्तों, आज के इस वीडियो में बस इतना ही। वीडियो आपको कैसा लगा नीचे कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखिए। अगर आप भगवान श्री Krishna ji के सच्चे भक्त हैं तो नीचे कमेंट बॉक्स में जय Shri Krishna radheradhe जरूर लिखें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।